हेलो एवरीवन, आज हम स्टार्ट कर रहे हैं क्लास सेवन के साइंस की वर्कशीट नंबर 13। डेट है आपकी 13 November 2020। आज के वर्कशीट का आपका टॉपिक है मृदा में पोषकों की पुनर्पूर्ति। सबसे पहले आपका दिया गया है, राधिका जब अपने निकट के फसल की खेत में भ्रमण कर रही थी तब उसने देखा कि किसान खेतों में खाद फैला रहे हैं। उसने बगीचे में भी माली को ऐसा ही करते हुए देखा, जहां वो लॉन और गमलों में खाद का उपयोग कर रहे थे। वह सोच में पड़ गई कि वह ऐसा क्यों कर रहे थे। यानी कि जो राधिका है जब वो देखती है कि खेत में फ़सलों में खाद जो दी जा रही है वो क्यों दी जा रही है, या फिर जो माली है वो पौधों में खाद क्यों दे रहा है, तो इसका कारण ये है कि खेतों में या फिर हमारे पौधों में हम खाद या उर्वरक देते हैं। उसका कारण होता है कि हम अपने पौधों को वो पोषक तत्व देना चाहते हैं जिससे उनकी वृद्धि हो सके, उनका विकास हो सके। तो उर्वरक और खाद क्या होता है? सबसे पहले हमारा उर्वरक है कि उर्वरक एक रासायनिक पदार्थ होता है, बल्कि खाद जो होते हैं वो हमारे जैविक पदार्थ होते हैं। ठीक है, जो खाद होते हैं उसे पौधों के अवशेषों से और पशुओं के गोबर से प्राप्त किया जाता है। ठीक, पोष और खाद में हमारे सभी तरह के पोषक तत्व पाए जाते हैं। इसके अलावा जो हमारा उर्वरक होता है जो कि पौधों को पोषक तत्व प्रदान करते हैं, इसमें मुख्य रूप से नाइट्रोजन पाया जाता है, फास्फोरस पाया जाता है, इसके अलावा पोटेशियम पाया जाता है। ठीक है, फिर आता है आपका पादप अपनी वृद्धि और अच्छे स्वस्थ विकास के लिए मिट्टी यानी कि हमारी मृदा से खनिज पोषक तत्वों को अवशोषित करते हैं, अतः मृदा में इनकी मात्रा लगातार कम होती जाती है। तो जो हमारे पौधे होते हैं वो अपने अच्छे स्वास्थ्य के लिए, अपने विकास के लिए मिट्टी के ऊपर निर्भर करते हैं और मिट्टी में ये जो चीज़ें होती हैं हमारी पोषक तत्व, ये ख़त्म होती जाती है, तो इन्हें कहीं ना कहीं पोषक तत्वों की ज़रूरत पड़ती है जिसकी पूर्ति खाद और उर्वरक करते हैं। उर्वरक एवं खाद में नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम जैसे पादप पोषक होते हैं। तो उर्वरक और जो हमारे खाद होते हैं उसमें नाइट्रोजन होता है, फास्फोरस होता है और पोटेशियम होता है। मृदा को इन पोषक तत्वों में तत्वों से समृद्ध करने के लिए मिट्टी में उर्वरक तथा खाद मिलाने की आवश्यकता होती है। तो मिट्टी में नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम डालने के लिए हमें खाद और उर्वरक की ज़रूरत पड़ती है। पौधों को सभी पादप पोषकों में से नाइट्रोजन की अधिक मात्रा में आवश्यकता होती है। तो पौधों को सबसे ज़्यादा जो ज़रूरत होती है वो नाइट्रोजन की होती है। यद्यपि वायु में नाइट्रोजन गैस प्रचुर मात्रा में उपलब्ध होती है, लेकिन पादप इसे सीधे उपयोग नहीं कर सकते हैं। पादप नाइट्रोजन को विलय रूप में ही अवशोषित कर सकते हैं। तो हमारा जो वायु है उसमें नाइट्रोजन मौजूद है, बट उसको डायरेक्ट जो पौधे हैं वो उसको डायरेक्ट अवशोषित नहीं कर सकते, वो इसको विलय रूप में ही अवशोषित कर सकते हैं। इसके बाद आता है आपका राइजोबियम नामक जीवाणु जो चना, मटर, मूंग और अन्य फलीदार पादपों की जड़ों में रहते हैं, वायुमंडलीय नाइट्रोजन ले सकते हैं और इसे विलय पदार्थों में परिवर्तित कर देते हैं। तो हमारा जो राइजोबियम नामक जीवाणु होता है जो कि फलीदार पादपों की जड़ों में पाया जाता है, ये वायुमंडल से नाइट्रोजन ले लेता है और इसके अलावा इसके बाद वो विलय पदार्थों में चेंज हो जाता है, ठीक है। अधिकतर दालें फलीदार पादपों से प्राप्त होती हैं। राइजोबियम अपना भोजन स्वयं नहीं बना सकता है। जो राइजोबियम हमारा जीवाणु है वो अपना खाना खुद नहीं बनाता, बल्कि फलीदार पौधे बैक्टीरिया को भोजन और आश्रय प्रदान करते हैं। जो फलीदार पौधे होते हैं, ये जो हमारे बैक्टीरियाज होते हैं, इनको भोजन देते हैं, इसके अलावा रहने के लिए जगह देते हैं और इस चीज़ को सह इस चीज़ को सहजीवी संबंध कहते हैं। जब दोनों ही चीज़ें एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेड होती है, यानी जो हमारे फलीदार पादप हैं, ये सब जीवाणुओं के ऊपर निर्भर है और जो जीवाणु है वो पादपों के ऊपर निर्भर है, ठीक है। सहजीवी संबंध क्या होता है? दो जीवों का मध्य संबंध जिसमें दोनों जीव आवास और पोषण के लिए परस्पर लाभान्वित होते हैं। तो जैसे जो हमारे राइजोबियम है वो हमारे फलीदार पौधों पर निर्भर होते हैं, पादपों में निर्भर होते हैं। इसके अलावा नाइट्रोजन के लिए जो हमारे पादप होते हैं वो राइजोबियम पर निर्भर होते हैं, ठीक है। अब एक एक करके हम इसके क्वेश्चन आंसर देख लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, उर्वरक और खाद के बीच एक अंतर लिखें। तो उत्तर होगा आपका, उर्वरक रासायनिक पदार्थ है जो पौधों को पोषक प्रदान करते हैं, मुख्य रूप से नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम। बल्कि जो खाद है हमारा वो जैविक पदार्थ है जो पौधे अवशेष जो पौधे अवशेष और पशुओं के गोबर से प्राप्त होते हैं तथा पौधों को पोषक तत्व प्रदान करते हैं। तो उर्वरक हमारा रासायनिक पदार्थ है जो कि फैक्ट्रियों वगैरह में बनता है, बल्कि अगर हम खाद की बात करें तो ये जैविक पदार्थ है जो कि पौधों के जो अवशेष होते हैं उससे और पशुओं का यानी जो जानवरों का गोबर होता है उससे बनता है। सेकंड क्वेश्चन है आपका, पादप के लिए आवश्यक तीन मुख्य पोषक तत्व। तो आंसर हो जाएगा आपका नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम। सेकंड का आंसर है आपका नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम। क्वेश्चन थर्ड है आपका, सहजीवी संबंध से आप क्या समझते हैं? इसका आंसर होगा आपका कि दो जीवों के मध्य संबंध जिनमें दोनों जीव आवास और पोषण के लिए परस्पर लाभान्वित होते हैं, यानी जब दो जीव एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट होते हैं अपने आवास के लिए भी और अपने पोषण के लिए भी, ठीक है, तो इसे हम सहजीवी संबंध कहते हैं। ओके, फोर्थ क्वेश्चन है आपका, पादपों को उर्वरक एवं खाद की आवश्यकता क्यों होती है? आंसर हो जाएगा आपका कि उर्वरक व खाद में नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम जैसे पादप पोषक होते हैं। तो हमारे खाद में और उर्वरक में नाइट्रोजन होता है, फास्फोरस होता है, पोटेशियम होता है, जो कि हमारे पौधों के लिए बहुत ज़रूरी है। तो मृदा को इन पोषक तत्वों से समृद्ध करने के लिए भूमि में उर्वरक तथा खाद मिलाने की आवश्यकता होती है। तो मिट्टी को इन पोषक तत्वों की ज़रूरत होती है, इसी वजह से हम मिट्टी में उर्वरक तथा खाद मिलाते हैं ताकि हमारे जो पौधे हैं वो स्वस्थ रहें और उनका विकास होता रहे, ठीक है।